हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत टेस्टी रेसिपी बनाने वाली हूँ जो काफ़ी हेल्दी भी है। इसमें कोई भी ऑयल नहीं पड़ा हुआ है तो हेल्दी तो है ही और चीनी भी हमने बहुत ही लिमिट में ऐड किया है। तो इसके बनाने के लिए ना ये नारियल ले रही हूँ, ये ताज़ा नारियल है और मैंने इसे पहले ही फोड़ा था ना, इसलिए थोड़ा सा ये काला पड़ गया। सारा नारियल हमने निकाल लिया है और इसमें सारे ऊपर का जो ब्राउन हिस्सा होता है ना वो हमने निकाल दिया, क्योंकि हमें सिर्फ वाइट वाला ही चाहिए। अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देते हैं। बिल्कुल वाइट वाला पार्ट ही हमें चाहिए था, तो हमने ब्राउन वाला बिल्कुल अच्छे से निकाल दिया था। छोटे-छोटे टुकड़े कट कर लेते हैं इस तरह से। आप भी इस तरह से कट कर लीजिए। अब ये हम देखेंगे, कप में डाल के देखेंगे ना कि कितना कप आ रहा है ये। तो जिस तरह आपका मैनेजमेंट इसी से ये छोटे-छोटे टुकड़े होंगे ना तो इसके नापने में हमें आसानी होती है, जो माप होता है, ठीक है। तो हमने एक कप डाल दिया है मिक्सर जार में और ये दो कप, तो दो कप हमने नारियल ले लिया है। अब इसी कप से हम पानी डालेंगे इसमें, तो ये कप पानी हमने ऐड कर दिया इसमें और आधा कप पानी और ऐड करते हैं, मतलब डेढ़ कप, एक और आधा कप पानी, डेढ़ कप पानी इसमें ऐड कर दिया। अब इसे हम बारीक पीसेंगे क्योंकि हमें ना नारियल का दूध निकालना है। तो अब देखिए इसे हमने बारीक पीस लिया है, अच्छे से पिस गया है। अब आपके पास बड़ी छन्नी, छोटी छन्नी, आज मेरे पास छोटी छन्नी है। आप लोगों ने किचन के बैकग्राउंड देख के समझ जाओगे मैं बाहर हूँ, तो यहाँ पे मैं <laughs> बना रही हूँ। तो ये छोटी सी छन्नी है, मैं इससे दूध निकाल लूँगी। इस तरह छानते दबाते हुए इसे छान देंगे तो सारा दूध इस तरह से निकल जाएगा जो हमारे नारियल का। ये नारियल वाला जो हम, और हाँ मैंने ये नहीं बताया कि अभी तक क्या बना रही हूँ, तो मैं फ्रेंड्स बना रही हूँ आज नारियल का जेली, जो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है नारियल जेली, तो ज़रूर बनाइएगा। और थोड़ा सा ये बचा है तो इसे भी हम इस तरह से छान के और थोड़ा-थोड़ा चम्मच के सहायता से ना इस तरह से दबाते हुए सारे दूध को निकाल देंगे। ये पेट के लिए बहुत ठंडा होता है फ्रेंड्स, मतलब नारियल तो सभी जानते हैं कितना गुणकारी है। नारियल पानी पीते हैं, कैसे भी आप इस तरह से भी नारियल दूध भी निकाल सकते हो। और इसमें चीनी, तो चीनी ये कप से बहुत ही कम है, तो आधा कप से, और इसे हम डालेंगे चार, तीन हो गया, और ये चार चम्मच चीनी और हो गया ये पाँच, तो पाँच चम्मच चीनी। और ये छोटा वाला चम्मच है, बहुत बड़ा चम्मच नहीं है, जो खाना खाते हैं ना वही वाला चम्मच है। और ये ले रहे हैं कॉर्नफ्लोर, तो इसमें डालेंगे एक और दो, मतलब सारी चीज़ें <laughs> चार चम्मच, बस पाँच चम्मच कॉर्नफ्लावर, पाँच चम्मच चीनी, पाँच चम्मच कॉर्नफ्लावर। और मैं कप से बताऊँ ना तो आधा कप से काफ़ी कम हमारा ये चीनी था। आप अपने हिसाब से अगर मीठा आपको ज़्यादा पसंद है ना तो आप छः चम्मच चीनी कर दीजिए पाँच के जगह पे, बस इससे ज़्यादा मत करिएगा वरना बहुत ज़्यादा मीठे हो जाएँगे ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। और कॉर्नफ्लावर जो हमने ऐड किया है वो बिल्कुल परफेक्ट था फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा आप बिल्कुल भी मत ऐड करिएगा वरना ये बहुत ज़्यादा सूखा सूखा सा हमारा जेली बनेगा। तो बिल्कुल नाप ऐसे ही करिएगा जैसे हमने अभी नापा पाँच चम्मच चीनी और पाँच कॉर्नफ्लावर। अगर वैसे जैसे मैंने कहा कि मीठा ज़्यादा खाते हो तो छः चम्मच चीनी कर दीजिए, मैं दोबारा बता देती हूँ आपको। और इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे, कोई लम्स वगैरह नहीं चाहिए। गैस पे चढ़ा दिया है पैन, अभी ऑन नहीं किया है गैस, और सारा दूध इसमें डाल देंगे पैन में। अब हम गैस ऑन करेंगे। गर्म होने से पहले ये बहुत ज़्यादा जो हमारी ये कॉर्नफ्लावर होता है ना, बहुत जल्दी ये गाढ़ा होता है और थिक होने लगता है। तो इसे कंटिन्यू चलाइए और ऐसे लापरवाही नहीं करेंगे, नहीं तो बिल्कुल ये गुठलियाँ बन जाएँगे और जब हम जेली बनाएँगे ना तो बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। फ्रेंड्स, अब इसे जेली बोल लो या मिठाई बोल लो, आप दोनों चीज़ें में जो आपको अच्छा लगे वो बोल सकते हो, बट ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अब आप देखते हो बातों बात में बिल्कुल ये गाढ़ी हो चुकी है। आप ऐसे भी इसे कर सकते हो, पर थोड़ा सा मैं इसे पकाऊँगी क्योंकि मुझे ना थोड़ा सा पका हुआ कोई कोई चीज़ मेरा आप देखे होंगे चैनल पे, जब भी मैं कुछ बनाती हूँ तो उसको पकाने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करती हूँ। तो आप देख सकते हो ये जेली हमारा बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब आपके पास जो भी बर्तन है आप वो बर्तन ले लीजिए और यहाँ ये देखिए इतना गाढ़ा होना चाहिए, इससे पतला भी आप कर सकते हो। मतलब ये बनाना ना बहुत ही बच्चों का खेल है, इसे बनाना ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और हेल्दी भी होता है। तो इस तरह से हमने लिया, एक बाउल ले लिया है और इसमें सारे को जेली को ट्रांसफ़र कर देंगे। आपके पास जो भी बर्तन है आप उसमें सेट कर दीजिए इसे और बहुत आसानी से ये सेट हो जाता है। इसे हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि मतलब हमें बा, बार बार इसे चिकना करना पड़ता है और कुछ करना पड़ता है। तो इस तरह से थोड़ा सा हिला जुला के बराबर कर देना है, बस इतना ही काम था फ्रेंड्स। और ये बन के तैयार है। ठंडा होने तक इसे फ्रिज में छोड़ देंगे, फ्रीजर में बिल्कुल भी नहीं रखेंगे फ्रेंड्स, सिर्फ फ्रिज में रखेंगे। तो आप देखिए बिल्कुल ये ठंडा हो चुका है और इसे छुड़ाना बिल्कुल ही आसान है, ये बिल्कुल चिपकता ही नहीं है। तो ये प्लेट लेंगे और इस तरह ऊपर से रखेंगे और इस तरह से इसे पलट देते हैं।
और ये बहुत आसानी से इसे कुछ भी नहीं करना रहता है। अब देखिए कितने आराम से ये बन चुका है और आप देख सकते हो कि कितना मतलब एक तो शाइनिंग दिख रहा है अच्छा दिख रहा है काफ़ी और बिल्कुल सॉफ्ट है। आप इसे जब भी बनाओ बहुत टेस्टी लगते हैं। थोड़ा सा गुलाब जल, अरे सॉरी, गुलाब की पत्तियों से और ये थोड़ा सा हमने पिस्ता से इसे सजा दिया है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल हमारा जेली बनके तैयार है फ्रेंड्स। आप इसे छोटी कटोरी, बड़ी कटोरी में कैसे भी बना सकते हो। बनाना, इसे सेट करना बहुत ही आसान होते हैं। छोटे छोटे कटोरियों में आप इसे कर दीजिए तो और थोड़ा डिजाइन वाली कटोरी हो तो उसमें और सुंदर बनेगा। मतलब आपकी चॉइस है, आप किसमें सेट करना इसे पसंद करते हो। मेरे पास यही था तो मैंने इसे इसी में बाउल में ही सेट कर दिया है। तो फ्रेंड्स अब कट करके आपको दिखा देते हैं कि कितना सॉफ्ट बना है। तो आप देख सकते हो मैं काट रही हूँ ना तो कितना बढ़िया से कटिंग हो गई है इसकी। और फ्रेंड्स आज की रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करिए कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा। इतने देर बने रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत।